स्वागत है आप सभी का tech study ITI YouTube channel पर। डिपार्टमेंट ऑफ पोस्ट जो कि ministry of communications and government of India के अंतर्गत आता है, इंडिया पोस्ट की तरफ से आईटीआई पास आउट कैंडिडेट्स के लिए एक सुनहरा मौका आया है गवर्नमेंट जॉब का। ये पूरी तरह से परमानेंट जॉब है जो निकाला गया आपका, जो कि निकाला गया आपका यहाँ पे स्किल्ड आर्टिसन की पोस्ट है एमएमएस चेन्नई की तरफ से। इस नोटिफिकेशन को हम डाउनलोड कर लेते हैं यहाँ पे एंड पूरा कंप्लीट डिटेल देखेंगे। इसमें ऑल इंडिया कैंडिडेट एलिजिबल है। ये चेन्नई हेड ऑफिस का या चेन्नई का पोस्टिंग इसमें भले है, बट इसमें ऑल इंडिया कैंडिडेट एलिजिबल है फॉर्म अप्लाई करने के लिए। एंड अगर आपने आईटीआई किया है तो आपके लिए यहाँ पे काफ़ी अच्छी अपॉर्चुनिटी है। और अगर आपका ट्रेड नहीं, आप eighth pass out plus one year का आपके पास एक्सपीरियंस भी है काम करने का, तो भी आप इसमें जो है फॉर्म फिलअप कर सकते हैं। आइए देखते हैं कंप्लीट नोटिफिकेशन। आगे बढ़ें उससे पहले आपसे रिक्वेस्ट करेंगे, प्लीज़ चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को हिट कर लीजिएगा, जिससे आपको आने वाली सारी अपडेट और इन्फॉर्मेशन रेगुलर बेसिस पे मिलती रहे। साथ ही साथ ये नोटिफिकेशन हम आपके साथ टेलीग्राम पे भी शेयर कर देंगे। इसका पीडीएफ आप चाहें तो टेलीग्राम से डाउनलोड कर सकते हैं, डिस्क्रिप्शन में लिंक हमने दे दी है टेलीग्राम चैनल की। ये है complete notification department of post India, office of the senior manager जाग मेल मोटर सर्विस एमएमएस जिसे बोलते हैं, ग्रीम्स रोड चेन्नई की तरफ से। आठ बारह दो हज़ार बाईस का नोटिफिकेशन एंड आप इसमें देख सकते हैं ऑल इंडिया एलिजिबल है। क्या लिखा है यहाँ पे, eligible Indian citizen for the following trades. Last date क्या है एप्लीकेशन रिसीव करने की, फॉर्म ऑफलाइन आपको भेजना है, ध्यान दीजिएगा। तो आप जल्दी से जल्दी फॉर्म को फिलअप करके भेजिएगा अगर आप इसमें इंटरेस्टेड हैं तो। नौ जनवरी 2023 शाम को पाँच बजे तक लास्ट डेट रखी गई है। वैकेंसीज देख के आप थोड़ा डिसअपॉइंट हो सकते हैं क्योंकि वैकेंसी थोड़ी कम है। टोटल सात वैकेंसी है, जिसमें ये पोस्ट है स्किल्ड आर्टिसन की। इसी तरह की पोस्ट आपको जो मिंट वाला डिपार्टमेंट है, करेंसी नोट प्रेस वगैरह, उसमें भी देखने को मिल जाती है। Group C non gazetted non ministerial post है, पूरी तरह से परमानेंट जॉब है। MB mechanic motor vehicle mechanic skilled की चार पोस्ट है। एमबी इलेक्ट्रीशियन स्किल्ड की एक पोस्ट है। Copper and tin smith skilled की एक पोस्ट है। अपहोल्स्टर की एक पोस्ट है। तो टोटल सात पोस्ट है। लेकिन इसमें ये मत समझिएगा कि एक पोस्ट है तो हम अप्लाई ना करें। कई बार ऐसा होता है कि एक पोस्ट दो पोस्ट पे वैकेंसी निकलती है, बहुत कम कैंडिडेट अप्लाई करते हैं, जो अप्लाई करते हैं उतना सीरियस नहीं रहते पढ़ाई को लेके, और आप वहाँ जाते हैं तो आप ही का अकेले का सिलेक्शन हो जाता है। ऐसे एक दो एग्जाम्पल देखने को भी मिले जिसमें कैंडिडेट्स दो वैकेंसी तीन वैकेंसी के अगेंस्ट उन्होंने अप्लाई किया, दस बारह फॉर्म पड़े और वहाँ पे हो गए, वो सिलेक्ट हो गए, आज वो वहाँ पे जॉब कर रहे हैं। तो वैकेंसीज कम है but all India candidate eligible हैं। अगर आप एलिजिबल हैं ज़रूर आपको अप्लाई करना चाहिए। यहाँ पे सैलरी की बात करें तो ये पूरी परमानेंट जॉब है। आपकी सैलरी जो होगी उन्नीस हज़ार नौ सौ से तिरसठ दो सौ आपका बेसिक होगा यहाँ पे। एंड इसमें एडमिसिबल अलाउंसेस भी हैं, तो आपकी सैलरी तीस हज़ार प्लस यहाँ पे जाने वाली इन हैंड डीए एंड बाकी अलाउंसेज एचआरए और सब कुछ मिलाकर और भी सारी फैसिलिटीज़ आपको मिलेंगी यहाँ पे। एज लिमिट की अगर बात करें यहाँ पे तो अट्ठारह से तीस साल तक के कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं। एक जुलाई दो हज़ार बाईस तक आप मिनिमम अट्ठारह मैक्सिमम तीस साल के हैं तो अप्लाई कर सकते हैं। एज़ पर योर कैटेगरी आपको यहाँ पे रिलैक्सेशन भी फाइव ईयर्स एंड थ्री इयर्स का देखने को मिल जाता है। एजुकेशनल क्वालिफिकेशन की बात करें तो सबसे पहले यहाँ बोला गया एक सर्टिफिकेट होना चाहिए आपके पास रिस्पेक्टिव ट्रेड में। टेक्निकल इंस्टीट्यूशन यानी आईटीआई अगर आपने किया है तो आप अप्लाई कर सकते हैं, या अगर आपने आईटीआई नहीं किया है रिस्पेक्टिव ट्रेड में तो आप एट्थ पास हो प्लस आपका रिस्पेक्टिव ट्रेड में एक्सपीरियंस हो। अब यहाँ पे थोड़ा सा समझा दें आपको, जैसे अगर आपने मोटर मैकेनिक व्हीकल में आईटीआई किया है या डीजल मैकेनिक में भी इवन आपने आईटीआई किया है तो आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। आपने यहाँ पे मोटर व्हीकल इलेक्ट्रीशियन, तो आपने इलेक्ट्रीशियन से आईटीआई किया हो तो अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पे आपने कॉपर एंड टिन स्मिथ, तो ऐसी तो कोई ट्रेड होती नहीं, अगर आपने ब्लैक स्मिथ से आईटीआई किया हो तो आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं ब्लैक स्मिथ ट्रेड से, ठीक है। या एट्थ प्लस आपका एक साल का एक्सपीरियंस हो, ऐसा कुछ तो आप अप्लाई कर सकते हैं। एंड एक वैकेंसी है अपहोल्स्टर की, तो अपहोल्स्टर भी यहाँ आप देखेंगे आईटीआई बहुत कम जगहों पे ये ट्रेड में आईटीआई इवन कई जगहों पे है वो बंद भी हो गई थी। तो अगर इसमें आपके पास आईटीआई है या आईटीआई नहीं, आप आठवीं पास के बाद इसमें आपका एक्सपीरियंस है तो आप इसमें एलिजिबल हैं अप्लाई करने के लिए। सात पोस्ट है, वैकेंसी ज़्यादा नहीं है, बट अगर आप एलिजिबल हैं तो अप्लाई कर लीजिएगा। फॉर्म जो अप्लाई करना है ऑफलाइन मोड में अप्लाई करना है और आपका जो सिलेक्शन होगा वो ट्रेड टेस्ट के बेसिस पे होगा, कॉम्पिटिटिव ट्रेड टेस्ट होगा। मे बी वहाँ पे वो इंटरव्यू या रिटन एग्जाम भी रख सकते हैं, बट यहाँ अभी यही लिखा है कि एक ट्रेड टेस्ट होगा आपका, उसमें वो एग्जाम भी ले सकते हैं, प्रैक्टिकल भी करवा सकते हैं। एंड जो भी कैंडिडेट हैं अगर वो सेलेक्ट होते हैं, इसमें शॉर्टलिस्ट होते हैं फॉर्म भरने के बाद, तो उनको उसके लिए हॉल टिकट यहाँ पे जारी कर दिया जाएगा। कुछ इंस्ट्रक्शन दिया गया है यहाँ पे, एप्लीकेशन ऑन प्लेन पेपर, एक प्लेन पेपर पे आपको सही फॉर्मेट में फिल करके भेजना है। इंग्लिश, हिंदी या तमिल में आप फॉर्म को भर सकते हैं, साथ में अपना साइन कर देना है आपको। एंड एक पासपोर्ट साइज़ फ़ोटो आपको उस पर चिपकाना है। इसके साथ साथ सबसे इम्पॉर्टेंट यहाँ पे एक चीज़ और लिखी हुई है कि आपको यहाँ पे एप्लीकेशन फॉर्म के साथ सौ रुपये का पोस्टल आर्डर भी भेजना है, ठीक है, जो कि किसी भी पोस्ट ऑफिस से ले सकते हैं टुवर्ड्स द एप्लीकेशन फ़ी, इसे आपको भेजना पड़ेगा वहाँ पे। The application will be scrutinized as per the eligibility criteria and eligible application will be called for the trade test. The application fee collected from the applicant will not be refunded, ठीक है, ये फीस आपकी रिफंड नहीं होगी। Further the eligible candidate should pay four hundred as examination fee for trade test in the form of IPO या UCR receipt on getting hall permit and attend trade test along with the payment receipt. तो अगर आपको यहाँ पे मान लीजिए आपका हॉल टिकट आता है तो ये सौ तो आपको फीस पे करनी है, अगर आप वो ट्रेड टेस्ट अटेंड करने जाएंगे तो आपको चार सौ रुपये का एक इंडियन पोस्टल आर्डर और लेके जाना पड़ेगा, तभी आप ट्रेड टेस्ट को अटेंड कर पाएंगे। जो भी कैंडिडेट एस सी एस टी या वीमेन कैंडिडेट हैं, ठीक है, वो यहाँ पे कोई फीस नहीं पे करेंगे, वो बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट है उनका फॉर्म। तो ये ध्यान दीजिएगा, unreserved category and OBC category को ये फीस पे करनी है। एप्लीकेशन आप स्पीड पोस्ट या रजिस्टर्ड पोस्ट से भेज सकते हैं, बिना सेल्फ अटेस्टेड किया फोटो, साइन ना किया हुआ photo and without application photo अगर एप्लीकेशन आप भेजते हैं तो वो आपका रिजेक्ट हो जाएगा, ध्यान दीजिएगा, ठीक है।
बिना वैलिड कम्युनिटी सर्टिफिकेट के भी फोटो आपका फॉर्म रिजेक्ट होगा। अगर आप कोई भी क्वालिफिकेशन नहीं परस्यू कर पाए हैं तब भी आपका रिजेक्ट होगा। विदाउट प्रॉपर सेल्फ अटेस्ट, जो भी फोटोकॉपी और सर्टिफिकेट उन पर आपका सेल्फ अटेस्ट का एक साइन होना चाहिए, अदरवाइज वो भी आपका रिजेक्ट होगा। अंडर एज या ओवर एज है तो आपका रिजेक्ट होगा। इसके साथ साथ एक चीज़ और यहाँ पे दिया गया है कि जो एम बी मैकेनिक में अप्लाई करेंगे, मोटर व्हीकल मैकेनिक में, उनके पास वैलिड ड्राइविंग लाइसेंस होना चाहिए एच एम बी का, हैवी मोटर व्हीकल का। ये चीज़ ध्यान दीजिएगा। यहाँ पे आपके पास अगर पहली पोस्ट के लिए अप्लाई कर रहे हैं तो आपके पास वैलिड हैवी मोटर व्हीकल का लाइसेंस होना चाहिए, तभी आप यहाँ पे एलिजिबल हैं अप्लाई करने के लिए। फॉर्म को भर के आपको इस एड्रेस पे भेज देना, the senior manager JAG mail motor service number thirty seven Greams road Chennai six double zero double zero six पे। स्पीड पोस्ट या रजिस्टर्ड पोस्ट से ही भेजना है, साधारण डाक से इसको मत भेजिएगा। नौ जनवरी दो हज़ार तेईस के पहले आपको पहुंचा देना है। इसके साथ आपको सभी डॉक्यूमेंट्स भी अपने अटैच करने हैं सेल्फ अटेस्ट करके, और ये है फॉर्म की कॉपी जिसे आपको फिल करना है। नीचे कुछ फॉर्मेट्स दिए गए हैं कास्ट सर्टिफिकेट के, इनको आपको अगर आपने सेंट्रल कास्ट सर्टिफिकेट नहीं बनवाया तो इसे आपको ज़रूर बनवा लेना चाहिए। एंड फॉर्म बहुत सिंपल है, आप आसानी से इसको भर सकते हैं। ये फॉर्म आपको टेलीग्राम चैनल पे मिल जाएगा, वहाँ से आप प्रिंट आउट करके इसको आप भर के इंडियन पोस्टल ऑर्डर लगा के सभी डॉक्यूमेंट्स लगा के उन्हें सेल्फ अटेस्ट करके आप ज़रूर भेज दीजिएगा। इतने डॉक्यूमेंट्स जो भी आपके लिए एलिजिबल हैं, इतने डॉक्यूमेंट आपको फोटोकॉपी लगानी है फॉर्म के साथ, और इन्वेलप में करके उसके ऊपर लिख के application for the post of skilled artisan in trade, यहाँ अपने ट्रेड का नाम जिसमें आप अप्लाई कर रहे हैं, इस एड्रेस पे आपको भेज देना है। Thank you very much, मिलते हैं अगले अपडेट साथ अगले वीडियो में। तब तक आप सभी लोग बने रहिएगा चैनल पे एंड प्लीज़ अपना ख्याल रखिएगा। हाँ, और एक बात और, और भी वैकेंसी चैनल पे आई है लेटेस्ट में, आप चेकआउट करके जिसमें भी आप एलिजिबल हो उसमें अप्लाई कर दीजिएगा। वैकेंसी एन पी सी I L के फॉर्म भरे जा रहे हैं, आप देख सकते हैं। अभी बहुत सारी अप्रेंटिसशिप आई है, नवल डॉकयार्ड विशाखापट्टनम की आई है, एयरफोर्स की तरफ से अप्रेंटिसशिप आ चुकी है, परमानेंट जॉब के फॉर्म भरे ही जा रहे हैं, डब्ल्यू सी आर की तरफ से अप्रेंटिसशिप आई है, सत्रह दिसंबर लास्ट डेट, उसके फॉर्म भरे जा रहे हैं। तो ये सब वैकेंसीज आप लोग चेकआउट करके फॉर्म जरूर फिलअप कीजिएगा। Thank you.